हेलो दोस्तों, उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन में वैकेंसी आई है चार्टर्ड अकाउंटेंट और cost and management accountant CA और सीएमए के लिए। ये वैकेंसी है फ्रेशर के लिए, यानी अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस है और अभी उसके बाद बावजूद भी अगर आप इंटरेस्टेड है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। सो आइए डिस्कस करते हैं। और चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। You will definitely get the benefit subscribe करने से। और वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों के साथ जो जॉब को सर्च कर रहे हैं और जिनके लिए ये वैकेंसी रेलिवेंट हो सकती है। आप मुझे लिंक्डइन पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो कंपनी है उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन, इसमें वैकेंसी आई है। मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये मैंने PDF निकाल लिया है, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा। कंपनी का नाम है Odisha Mining Corporation Limited, जो कि गोल्ड कैटेगरी स्टेट की पीएसयू है, यानी गवर्नमेंट कंपनी है, स्टेट गवर्नमेंट की, उड़ीसा गवर्नमेंट की, राइट। तो कहीं ना कहीं ये एक तरह की गवर्नमेंट जॉब भी हम इसको कह सकते हैं। और इसमें हम वैकेंसी के सबसे पहले टेबल दिया हुआ है, जिस वैकेंसी की हम बात कर रहे हैं वो सिक्स नंबर पे है, डिप्टी मैनेजर फाइनेंस की पोस्ट है। अच्छा, स्केल ऑफ पे देखिए कितना बेहतरीन स्केल ऑफ पे है फ्रेशर लेवल के लिए, sixty seven seven six seven double zero six double seven double zero से लेके दो लाख आठ हजार सात सौ का स्केल ऑफ पे है। और इसमें सड़सठ हजार सात सौ रुपए की तो इनिशियल बेसिक पे होगी। दोस्तों मैं क्लेरिफाई कर दूं अगर आपको मालूम नहीं है, सड़सठ हजार सात सौ आपकी सैलरी नहीं होगी पर मंथ, इससे ज्यादा आपकी होगी सैलरी, क्योंकि सड़सठ हजार सात सौ तो सिर्फ बेसिक पे है। और नीचे देखिए, बेसिक पे के अलावा आपको, मैं नीचे दिखाता हूँ, मैंने हाईलाइट किया हुआ है रेलिवेंट पॉइंट। बेसिक पे के अलावा आपको मिलेंगे डीआरएल, डीए मिलेगा आपको, attendance allowance, convenience allowance, corporate quarter मिलेगा आपको, हाउस रेंट अलाउंसेज मिलेंगे आपको, स्पेशल अलाउंस मिलेगा, तो इतने सारे अलाउंस मिलेंगे। और जो सड़सठ सात सौ मैंने बताया ये सिर्फ बेसिक पे है। अब आप खुद सोचिए बेसिक पे के ऊपर आपको इतनी सारी चीजें मिलेगी तो आपको जो पैकेज है वो कहाँ तक पहुंच सकता है, राइट। मिनिमम एज 21 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 32 ईयर्स की होनी चाहिए, ठीक है। इसमें जो है टोटल पोस्ट, टोटल वैकेंसी तीन है, जिसमें कि अगर मैं बाइफरगेट करूं तो दो है एससी कैंडिडेट्स के लिए और एक है एसटी कैंडिडेट के लिए, राइट। और ये जो फॉर्म है, फॉर्म इस PDF के नीचे ही दिया हुआ है। इस फॉर्म को आपको मैनुअली फिल करके कुरियर स्पीड पोस्ट करना है या कुरियर करना है। नीचे या इस PDF के फॉर्म है जिसमें आपको मैनुअली फिल करना है और attested copy of your certificate, marksheet, experience certificate, जो भी मतलब अप्लाई होते हैं आप पे, वो सारी चीजें आपको लगानी है और स्पीड पोस्ट या कुरियर करेंगे। और जो आपका बेसिकली एनवलप होगा उस पर आप बाहर ही लिखेंगे application for the post of और पोस्ट का नाम लिख देंगे और इस एड्रेस पे पोस्ट कर देंगे। ये जनरल मैनेजर को Odisha Mining Corporation Limited Bhubaneswar में इनका ऑफिस है और 15 मई 2021 से पहले ये पोस्ट आपका वहां पहुंच जाना चाहिए, यानी इसको एज सुन एज पॉसिबल आप कर दीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड प्लस एलिजिबल दोनों हैं तो, ठीक है। तो डिप्टी मैनेजर ये सब मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। प्रोबेशन होगा एक साल का अगर आपको इनिशियली वो मिल जाती है। और हाँ, अब मैं बता रहा हूँ क्वालिफिकेशन की बात। देखिए, deputy manager finance A two grade की वैकेंसी, आप एसोसिएट या फिर फेलो मेंबर होनी चाहिए ऑफ आईसीएआई और आईसीडब्ल्यूएआई, यानी कि आप सीए हो या फिर सीडब्ल्यूए हो और आप मेंबर हो, यानी कि आपके पास मेंबरशिप नंबर हो।
देखिए ये वाला बॉक्स खाली है, ये एक्सपीरियंस का बॉक्स है, ये खाली है, डेट मीन्स एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। एज की बात मैं आपके साथ कर चुका हूँ, ठीक है। और जो ये क्वालिफिकेशन, अ, वगैरह है, ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। और उसके बाद जो है बस और कोई ख़ास बात मैं देख लेता हूँ अगर कोई है आपके साथ शेयर। एनेक्सर ए और ये जो भी चीज़ें आपको लगानी है, self attested copy of tenth twelfth certificate वगैरह, वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। और उसके बाद ये देखिए नीचे, अ, जो है ये पूरा फॉर्म है, ठीक है। इस फॉर्म भी आप मिल जाएगा, इस फॉर्म को आप निकाल के भर के फिल करके भेज दीजिएगा, राइट। ओके, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको ऑल द बेस्ट इस वैकेंसी के लिए दोस्तों, बाय बाय।